रितेश, मैं इसी पर आपसे चाहता हूं कि क्या ऐसा है कि पुरुषों के आगे सारा मतलब सारा संसार आपका है और बिल्कुल फूल बिछे होते हैं ये, और साथ ही साथ आखिरी कमेंट भी आपका, क्योंकि समय का भी अभाव।
मैं मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि जिस पृथ्वी की बात आपने की वो भी मां है, वो भी महिला है। दूसरी बात आपने कही कि पुरुष पुरुष का अधिकार है संपूर्ण पृथ्वी पर, वो भी आप जैसे ही किसी के गर्भ में आकार लेकर निकला है, तो ये बात से मैं बहुत सहमत नहीं हूं। दूसरी बात, आपके हिस्से में कैसा समाज आया और हिंदुस्तान के हिस्सा और लार्जर, मैं आपकी बात से विनम्रतापूर्वक सहमत होते हुए बात कहना चाहता हूं, किसी देश ने, इसी मिट्टी ने, इसी संस्कार ने मां कहा है, दुर्गा कहा है, देवी कहा है, स्त्री को अपने से आगे रखा है। हाँ हाँ, और इसके बाद भी इसके बाद भी मैं एक चीज कहना चाहता हूं, ये बात से सहमत हूं कि अवसर कम मिले।
शो ने भी कहा है।
हम अक्सर कहते हैं ना कि सत्तर साल में देश कितना आगे क्यों नहीं गया। जानते हैं सत्तर साल में ना हमने देश के एक पांव में प्लास्टर बांध दिया था। इस बात से सहमत हूं कि हमने आंगन में एक बहुत मजबूत शक्ति को कैद कर दिया था, उसके दूसरे पांव को हमने चलने ही नहीं दिया।
क्या बात,
अगर हमने आजादी दी, जब इस मुट्ठी भर मौके मिले हैं, कभी कल्पना चावला बनी, रानी लक्ष्मीबाई बनी, तमाम जगहों पर आप देखिए जब जब स्त्रियों को मौके मिले हैं उसने डंके की चोट पर प्रहार किया, डंके की चोट पर काम किया। इस बात में कोई दो राय नहीं है। आखिरी कमेंट मेरा सिर्फ इतना सा है कि मोहब्बत से निराश मत होइए, मोहब्बत बहुत पाकीज़ा चीज है। मैं फिर वही बात दोहराऊंगा कि अगर हमारे हिस्से में कोई खराब व्यक्ति आ जाए तो इस, इस वजह से इश्क खराब नहीं हो जाता। इश्क हमेशा से पायस था, हमेशा से रहेगा। आखिरी शेर पर के जाऊंगा कि रिश्ते रिश्ते के हर एक साझा निशानी में रहेंगे, रिश्ते के हर एक साझा निशानी में रहेंगे, बिछड़ेंगे भी तो आंख के पानी में रहेंगे।
क्या बात,
तू देख भी नहीं रहा, सुन भी नहीं रहा, कब तक अकेले हम ही कहानी में रहेंगे।
क्या बात है,
मोहब्बत जिंदाबाद।
रितेश, एक मैं थोड़ा सा आपको ये कहूंगी कि हमने ठीक है माँ कहा, हमने नदियों को भी माँ कहा, नदियों की क्या दुर्दशा कर दी।
मोहब्बत जिंदाबाद।
हमने धरती को माँ कहा, धरती की इतनी दुर्दशा कर दी है कि ओजोन जो लेयर है उस पर भी इफेक्ट हो गया है। यानी हमने जिसे माँ कहा उसी की दुर्दशा करने पर पड़े हैं।
मैम अगर दस हाथ खराब करने वाले हैं तो हजार हाथ संभालने वाले भी हैं।
संभल दुआ करती।
ये जो लोग ये हाथ खुल रहे हैं ना, ये संभालने वाले हाथ है। आपने सही कहा, आपके हिस्से का अनुभव रहा होगा, वो पीड़ा समझता हूं, वो दर्द समझता हूं, लेकिन इस बात में कोई दो राय नहीं कि जब जब प्रकृति इस तरह की लोगों की विकृत प्रकृति सामने आई है, लोग मुट्ठी बांध कर साथ खड़े हुए, लड़े हैं, आगे आए हैं।
देखिए, सिक्के के सिक्के के हमेशा दो पहलू होते हैं। रितेश जी से भी मैं सहमत हूं और वीणा जी से भी सहमत हूं। हमको इसके बीच में संतुलन स्थापित करना है, तभी एक अच्छा और बेहतर समाज बन पाएगा।
समय का अभाव है, मुझे यहीं पर सेशन को समाप्त कर, लेकिन कुछ विशेष डिमांड आ रही है, कुछ उनसे ना कुछ कहने के लिए कहा जा रहा है, बस उसके बाद समाप्त कर।
एक एक मिनट में पढ़ देता हूं। हाँ बोल के गर्मी है तुझ में, हाँ बोल के सांसें चलती हैं, हाँ बोल अगर दिल दुखता है, हाँ बोल जुबानें जलती हैं।
हाँ बोल जो दिल में बात दबी, हाँ बजा तमामा जोर से बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल। कुछ याद है या सब भूल गए, जब दौर तबाही आई थी, जब जुल्म के बादल उमड़े थे, जब दर्द ने ली अंगड़ाई थी। हल छोड़ किसानों ने आखिर मजबूरन मुट्ठी भींची थी, और देसी वीर जवानों ने तलवारें कस के खींची थी। फिर अवध प्रांत की धरती से आवाज उठी, एक शोर उठा, गला साथ नहीं दे रहा है। फिर अवध प्रांत की धरती से आवाज उठी, एक शोर उठा, डगमग डगमग जालिम डोले, इतना भीषण घनघोर उठा। फिर क्या हुआ? आखिरी पंक्ति भी साथ दे देना। फिर घन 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 लहर उठी और बदल गया सारा माहौल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल साथी हल्ला बोल, बोल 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 साथी। अरे बजा तमामा, अरे क्रांति बोल के, अरे गगन चीर के, अरे प्रेम के नाम, अरे इश्क के नाम पे मोहब्बत करने वाले लोग हैं।
देखिए, तालियां रुकनी नहीं चाहिए। आप जोरदार तालियों से एक बार फिर से बहुत शुक्रिया आप सभी का। डॉक्टर सुधाकर अदीब जी, Veena Vatsal Singh जी, महेंद्र भीष्म जी, ritesh rajwada जी, बहुत शुक्रिया।